आप राम मंदिर में इतना बनाते हैं और आप आप जो है ना ए, ए, मस्जिद नहीं बनाते हैं गिरजा नहीं बनाते हैं आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड नहीं देते हैं तो इसका तो आप हम आपका विरोध करेंगे। जो भाजपा हमारा राजनीतिक दुश्मन होगा नंबर वन। भाजपा का जो बोलता है आपकी बार 400 पार तो उसको हम लोग कैसे पार बेड़ा पार होगा वो उसको रोकने का काम करेंगे। जो सीता सोरेन सात महीना जेल जा चुका है पचास लाख रुपया रेड हैंड पकड़ा गया। और आज जो है ना वही सीता सोरेन जब पाला बदल लिया पार्टी में शामिल हो गया उम्मीदवार बना दिया वो क्या हो गया? वो बहुत मैंने क्या वॉशिंग मशीन है आपका?
Jairam Mahto के गिरिडीह से लड़ने पर इंडिया फिर या फिर कहे एनडीए को कुछ फर्क पड़ेगा?
हम्म, नहीं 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 देखिए भीड़ वोट में तब्दीली नहीं होता।
जिस स्थिति में bjp खुद को बता रही है कि इस बार ऑपरेशन चौदह लेके चल रहे हैं वो लोग, क्या Surya Singh Besra bjp को चुनौती दे पाएंगे या टक्कर दे पाएंगे, लग रहा है?
इतना दुखित है उसके लिए प्रचार किया कि आप हम आदिवासी बिलोंग करते हैं हम सेकुलर कॉन्सेप्ट को मानते हैं लेकिन सेकुलर कॉन्सेप्ट bjp का नहीं है। बिल्कुल हिंदू राष्ट्रवाद की ओर जा रहा है।
jmm से जब पूछा गया कि जब चुनाव नज़दीक आ रहे loksabha या विधानसभा हो तो ऐसे में कई जो है स्थानीय पार्टियां कहें, जैसे आप आपकी हो गई, Jairam Mahto की हो गई और अमित महतो की हो गई, तो jmm ने कहा कि सुप्रियो भट्टाचार्य जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि चुनाव जब आता है तो इस तरह के जो बरसाती मेंढक निकल कर आ जाते हैं, फिर जब चुनाव खत्म होते ही वो लोग का जमानत जब्त हो जाता है।
जिस दिन बोलेगा Surya Singh Besra jmm में शामिल और उसी दिन उसको हाथ पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं।
सुप्रियो भट्टाचार्य को आप हाथ पकड़ के निकालिएगा।
मैं हाथ पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं वैसे लोगों को। मैं jmm में जिस दिन घुसाएगा उस दिन राज्यसभा का, बांग्लादेशी राज्यसभा को जो भेजा गुरुजी हेमंत शर्मा, वैसे लोगों को भी पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं। आज मैं अकेले आवाज हूं जो अलग राज बनाने वाला, त्याग देने वाला विधायक हूं। लालू को मुंहतोड़ जवाब मेरे लाश पर झारखंड बनने वाला त्याग देने वाला, आज भी झारखंड बचाने के लिए मैं पुकार रहा हूं।
ठीक। झारखंड में loksabha चुनाव होना है और जहां एक तरफ एनडीए है और दूसरी तरफ इंडिया गठबंधन, ऐसे में खुद को किंग मेकर बताने वाले Surya Singh Besra हमारे साथ हैं। पार्टी की घोषणा हो गई है, पार्टी का नाम इन्होंने जनमत रखा है। इसी बैनर तले झारखंड में loksabha चुनाव जो है Surya Singh Besra लड़ेंगे।
या या
बेसरा जी, जनमत पहले तो समझाइए, जनमत का क्या मतलब है?
ऐसा है, हम लोगों ने कई नाम से हम लोग शुरुआत किया। पहले तो झारखंड समन्वय समिति जेसीसी, इंग्लिश में झारखंड कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसके बाद हम लोग झारखंडी खतियानी मोर्चा जेकेएम नाम दिया, उसके बाद बाकी और भी कई प्रस्ताव आए थे। अंत में ये सहमति बना, उसमें सहमति में जो है ना देने के लिए जो है ना कृष्णा मांडी पूर्व सांसद और झारखंड पीपुल्स पार्टी संयुक्त रूप से बैठक किया।
और उसमें तय हो गया कि झारखंड नवनिर्माण महासभा ब्रैकेट में तीसरा विकल्प, जो उसका अगर इंग्लिश में अल्फाबेटिकली निकालते हैं तो उसका जनमत मतलब जे एन एम टी, तो जनमत हो गया। जनमत तो लोकतंत्र में जनमत बहुमत, तो अब हम लोगों का बैनर का नाम होगा जनमत। ये तीसरा विकल्प का नाम है जनमत से हम लोग झारखंड नाम जुड़ा है, नव नवनिर्माण का जुड़ा है, महासभा जुड़ा है, तो जनमत हो गया शॉर्ट नाम। ये झारखंड नवनिर्माण फिर से तोड़ फोड़ टूट फूट हुआ है, बिखर गया है, उसको नवनिर्माण करना है महासभा जनमत से। और चौदह लोकसभा से हम लोग चुनाव लड़ेंगे।
बेसरा जी कहाँ से लड़ रहे हैं?
Surya Singh Besra, हम तो किंग मेकर अगर डिक्लेयर हो गया तो किंग मेकर का रोल होता है कि हमको बनाना है। देखिए, कोई फुटबॉल टीम या क्रिकेट टीम का जो कप्तान होता है वो ज़रूर वो बैटिंग करते हैं, बॉलिंग भी करते हैं, लेकिन वो उसको कोच का काम कोच का काम है। तो मैं कोच का काम की तरह मैं टारगेट किया हूँ। यहाँ पांच रिजर्व सीट से है, एक शेड्यूल कास्ट का है पलामू से, और उस तरह से बाकी जनरल सीट है। हमने सभी वर्गों को सभी तरह हम प्रायोरिटी दे रहे हैं, जो बागी नहीं है, जो दागी नहीं है, भ्रष्टाचार में संलिप्त ना हो। ये जो इधर गीता आ गया, सीता आ गया, तो नाम तो बड़ा अच्छा लगता है सीता गीता, लेकिन अगर गीता की बात करेंगे तो भ्रष्टाचार पे उस पर जो है ना, उस पर एकदम एकदम बिल्कुल आरोप है। जो उनकी पति जो है ना, ये मधु कोड़ा साढ़े चार हजार करोड़ का जो घोटाला में पकड़ा गया, जेल का जेल भी हुआ, बेल मिला है, तो दूध का धोया नहीं है। तो वो जो पार्टी बदल बदल करके उस टाइप का आदमी को हम लोग चुनाव नहीं लड़वाएंगे।
अच्छा, हम गीता सीता पर भी आएंगे बेसरा जी।
हाँ,
जनमत आप जो पार्टी का नाम रखे हैं, और क्या मुद्दा होगा झारखंड का, किस मुद्दे पर आप चुनाव लड़ने जा रहे हैं?
क्योंकि ये स्टेट मुद्दा नहीं होगा, लोकसभा चुनाव राष्ट्रीय मुद्दा का सवाल है। तो राष्ट्रीय सवाल में सबसे बड़ी बात है कि पूरा देशव्यापी जो भाजपा हमारा राजनीतिक दुश्मन होगा नंबर वन। भाजपा का जो बोलता है आपकी बार 400 पार, तो उसको हम लोग कैसे पार, बेड़ा पार होगा, वो उसको रोकने का काम करेंगे। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी समान जो भारत ये नागरिक संहिता कर रहे हैं, उसमें हम लोगों को आपत्ति है, उसमें माइनॉरिटी को आपत्ति है, बैकवर्ड को आपत्ति है, हमारा आदिवासी को है। जिस तरह जिस दिन आपका समान नागरिकता का कानून बनाएंगे तो हमारा S T S C O B C भी वो वो आँच आ जाएगा, क्योंकि special provision for S T S C O B C आरक्षण खत्म हो जाएगा। जब ए, माने ए, समान नागरिकता होगा तो उसमें क्या होगा, हमारा नॉर्थ ईस्ट में सिक्स शेड्यूल है और हम झारखंड में पूरे भारत देश में दस राज्यों में फिफ्थ शेड्यूल बिलोंग करते हैं, और हमारा जो है ना अलग से प्रोविजन आदिवासी का, नौकरी में अलग है, S T S C O B C का चुनाव लड़ने का, ये तमाम चीज़ आँच आ जाएगा। इसलिए भारतीय जनता पार्टी द्वारा जो कानून अभी बनाया भी है, पास भी कर दिया है, तो उसका विरोधी है। दूसरा चीज़ है कि उनका मंसूबा है कि हिंदू राष्ट्र बनाने का, जाने वाला दिन में देख रहे हैं कि तो हिंदू राष्ट्र बनाने की ओर हो रहा है। दूसरी बात है, किसी भी प्रधानमंत्री केंद्र सरकार को मंदिर मस्जिद या गिरजाघर बनाने का नहीं होता, वो तो सामाजिक संस्था होता है, वो धार्मिक होता है, वो लोग अपना प्रतिष्ठान बना लेता है। लेकिन पहली बार भारत देश के इतिहास में पहली बार भारत देश के इतिहास में प्रधानमंत्री भारतीय जनता पार्टी की ओर से नरेंद्र मोदी ने खुल के अयोध्या में राम मंदिर बनाया। अगर आप राम मंदिर में इतना बनाते हैं और आप आप जो है ना ए, ए, मस्जिद नहीं बनाते हैं, गिरजा नहीं बनाते हैं, आदिवासियों के लिए सरना धर्म कोड नहीं देते हैं, तो इसका तो आप हम आपका विरोध करेंगे। तो हमारा राष्ट्रीय मुद्दा है कि भारतीय जनता पार्टी का जो भी उनकी घोषणा पत्र है, जो भी क्रियाक्रम हुआ है, उसका विरोध में हम खड़ा होंगे।
bjp क्या बात कर रहे हैं, वही bjp जो 400 पार की नारा दे रही है। जिस स्थिति में bjp खुद को बता रही है कि इस बार ऑपरेशन 14 लेके चल रहे हैं वो लोग, क्या Surya Singh Besra bjp को चुनौती दे पाएंगे या टक्कर दे पाएंगे, लग रहा है आपको?
हमारा पहले चुनाव में चुनाव लड़ेंगे जरूर, लेकिन हमारी चुनौती यह है कि ईवीएम मशीन को खत्म करो, इसमें विश्वसनीयता खत्म हो चुका है।
सुप्रीम कोर्ट ने तो कहा है कि खत्म होगा नहीं, खारिज कर दिया गया इस पे जो डाला गया।
सुप्रीम कोर्ट में कौन बैठा है, किसका आदमी बैठा हुआ है? चुनाव आयोग में चीफ किसको बैठा, तीन आदमी किसको चुनाव किया, तो आप प्रेस पर आप भी जानते हैं। आप सुप्रीम कोर्ट को बैठा दिया, राष्ट्रपति किसको बना दिया है, रबर स्टाम्प बना दिया आप आदिवासी को, आदिवासी को रबर स्टाम्प बना दिया। आप दूसरे मुल्क के राष्ट्रपति का बयान देख लीजिए, एक राष्ट्रपति कोई ऑर्डर देता है देश सुधर जाता है, ऐसा कोई आदिवासी को आपने राष्ट्रपति बना दिया माननीय द्रौपदी मुर्मू को कि ऑर्डर कर देगा? हम हम तो इतना दुखित हैं, उसके लिए प्रचार किया कि आप हम आदिवासी बिलोंग करते हैं, हम सेकुलर कॉन्सेप्ट को मानते हैं, लेकिन सेकुलर कॉन्सेप्ट bjp का नहीं है, बिल्कुल हिंदू राष्ट्रवाद की ओर जा रहा है। और आने वाला दिन में अगर ये बहुमत में आ जाएगा भारतीय जनता पार्टी आपकी बार 400 पार, तो वो कर देगा, भारत को हिंदू राष्ट्र घोषित कर देगा। उसको रोकना है, इसीलिए हमको चुनाव लड़ना है। आप लोग
बेसरा जी, आप जो मुद्दे बता रहे हैं वही मुद्दे पर इंडिया अलायंस भी जो है आपस में कहीं एक तरह से वो कैंपेन कर रहे हैं, ठीक है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो मुखरता से कह रहे हैं कि हम भी जो है सीए का विरोध कर रहे हैं, ठीक है, और जो 400 पार का नारा दे रहे हैं उसका विरोध कर रहे हैं, और कई मुद्दे जो है बहुत मेल खा रहे हैं। तो Surya Singh Besra का थर्ड फ्रंट का क्या मतलब है फिर?
वह मेल नहीं खा रहा भ्रष्टाचार में, केजरीवाल भ्रष्टाचार में जेल में हुआ, बेल होगा, अदालत में न्याय मिलेगा, अलग बात है। हेमंत सोरेन भ्रष्टाचार में चला गया है, लालू यादव इंडिया में है और चारा घोटाला में सजा हो चुका है। इसी भ्रष्टाचार में हम समझौता नहीं करेंगे इंडिया के साथ, इसीलिए हम झारखंड में तीसरा विकल्प होगा, ना एनडीए होगा ना इंडिया होगा, तीसरा विकल्प।
आप जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो jmm में कह रहे थे कि कुछ लोग जो है घुसपैठिए हैं, कौन घुसपैठिए है, किसे, कौन लग, कौन है घुसपैठिए जिसे Surya Singh Besra जो है?
हाँ, हमको हम दुमका का दौरा में गए थे विगत आठ फरवरी को। दुमका परिसदन में मैंने प्रेस वार्ता की, वहाँ सवाल जवाब में आया कि भाई आप तो jmm से, मैं तो 1980 में झारखंड मुक्ति मोर्चा का झंडा ढोया और शिबू सोरेन को सिंहभूम लाने वाला मैं व्यक्ति हूँ, और छः साल तक जुड़ा 86 में मैंने आजसू तैयार किया और नेतृत्व किया। उसका परिणाम दिल्ली वार्ता राजीव गांधी से एकॉर्ड भी हुआ और झारखंड राज्य भी बन गया, ठीक है। तो झारखंड मुक्ति मोर्चा में घुसपैठ जो है ना, वहाँ पे पहला नजर में आ रहा है सुप्रिया भट्टाचार्य, वो प्रेस में बयान देते हैं, फिर विनोद पांडे प्रवक्ता बनते हैं, विनोद सिंह उसके बाद लेन देन करते हैं। तो ये जो घुसपैठी है उसके कारण जो है ये झारखंड मुक्ति मोर्चा की दुर्गति हुई है और उसी के कारण जेल के सलाखों में हेमंत सोरेन को जाना पड़ा। इन लोग कैसे अच्छा सलाहकार साबित नहीं हुआ, ये लोग लुटेरा का कलाकार है, लुटने वालों का कलाकारी है इन लोग, ये लोग ऐसे दलाल है, झारखंड को हलाल कर दिया है। तो ये जब तक रहेंगे आ, हम उनके सपोर्ट नहीं करेंगे झारखंड मुक्ति मोर्चा गठबंधन। और इंडिया में जो लोग हैं कहीं ना कहीं उनको भ्रष्टाचार का संलिप्तता है, जैसे केजरीवाल इंडिया में है, आरजेडी लालू यादव इंडिया में है, jmm झारखंड मुक्ति मोर्चा हेमंत सोरेन इंडिया में, इसीलिए हम इंडिया के पक्ष में नहीं, तीसरा पक्ष का हम मोर्चा बना लिया, जनमत बना लिया। झारखंड के चौदह सीट के अलावा बांका से हमारे प्रत्याशी आया हुआ है, बांका इलाके को हम झारखंड में शामिल करेंगे। बांका के जो आदिवासी बहुल इलाका है वो पूरे बिहार में एक परसेंट आरक्षण का लाभ मिलेगा एसटी को, और दो ठो एमएलए सीट होगा, फिफ्थ शेड्यूल नहीं है। अगर बांका क्षेत्र को झारखंड में आने वाला दिन में संविधान में, भारत का संविधान आर्टिकल थ्री में प्रोविजन है कि हम कोई राज्यों का और जगह को झारखंड में मिला सकते हैं। उसी आधार पर हमारा एक आंदोलन का मुद्दा, चुनाव मुद्दा भी रहेगा कि बांका इलाका हो जाएगा तो क्या होगा, उन आदिवासियों को यहाँ जोड़ने से 27 परसेंट उनको आरक्षण हो जाएगा, फिफ्थ शेड्यूल में शामिल हो जाएंगे और वो वंचित हो, मुक्त हो जाएंगे बिहार से। तो इस तरह से भ्रष्टाचार जो अहम मुद्दा है पूरे भारत देश के आज की राजनीति में, ये जो अभी इलेक्शन ब्रांड वाला जो बांड वाला, ये जो क्या पैसा कोड़ी चांदा चिट्ठा, ये क्या चीज है? कॉर्पोरेट से कैसे पार्टी संचालित होता है, रुपया पैसा। हमको लगता है कि
थर्ड फ्रंट की आपने जो जिक्र किया है, तो थर्ड फ्रंट में भी कई ऑप्शन है। Jairam Mahto की चर्चा है, आप बखूबी जानते हैं।
हम्म हम्म
इधर अमित महतो जो कि jmm के पूर्व विधायक हैं, जिनका जेकेएम पार्टी है, जेबी केसेस से जो है उनका जेएलकेएम Jairam Mahto का बन गया है।
हम्म हम्म हम्म
कहते क्या ये सारे जो थर्ड फ्रंट बन रहे हैं ये क्या एक प्लेटफॉर्म पर आएंगे, और नहीं तो अलग अलग फिर लड़ने का क्या मतलब है जब मुद्दे एक ही हैं?
हम्म किंग मेकर के रूप में मेरा प्रयास होगा, हमारी प्रयास होगी Jairam Mahto का जो अभी झारखंड क्रांतिकारी लोकतांत्रिक मोर्चा बनाया, चुनाव आयोग ने उसको रजिस्टर्ड भी किया है, पंजीकृत कर दिया, और इधर जो है ना अमित महतो का जो है ना खतियानी झारखंड पार्टी बनाया।
हम्म हम्म
उसके अलावे जैसे एनी होरो के पार्टी भी है, झारखंड पार्टी नाम से है, और उसके बाद जो है ना आपका मासस M MCC Marxist coordination committee A K Rai की और विनोद बिहारी महतो का पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा उलगुलान। विनोद बिहारी महतो एक हस्ती जो jmm के जन्मदाता थे, वही शिबू सोरेन को लाया धनबाद में और jmm बना है 1973 में। तो हम चाह रहे हैं कि झारखंड राज्य आंदोलनकारी जो निर्माता है, जो उनकी बुनियाद है, और Jairam Mahto सरी के नौजवानों की जो हुजूम है, भीड़ है, संगठन है, और तमाम लोगों को एकजुट करेंगे और नया सिरे से कुछ एक्स एमएलए लोग भी कुछ प्रोग्राम करने जा रहे हैं। तो उन लोगों को लेकर के हम तीसरा विकल्प केवल एक दो आदमी करके नहीं, झारखंड पीपुल्स पार्टी मेरा रजिस्टर्ड पार्टी है, jmm उलगुलान रजिस्टर्ड पार्टी है, मासोस रजिस्टर्ड पार्टी है, ऐसे और भी कई पार्टियों को मिला के इंक्लूडिंग Jairam Mahto का वो उनको भी आमंत्रण करेंगे। आए नहीं अलग बात है, उनकी मर्जी है, लेकिन हम उनको भी कहते हैं कि
अच्छा, Jairam Mahto गिरिडीह से चुनाव लड़ने वाले, उन्होंने घोषणा भी जो है कर दी है। क्या लग रहा है Jairam Mahto के गिरिडीह से लड़ने पर इंडिया फिर या फिर कहे एनडीए को कुछ फर्क पड़ेगा?
हम्म, नहीं नहीं नहीं, अब देखिए भीड़ वोट में तब्दीली नहीं होता, ये तो जग जाहिर है। मैं कई बार एमपी भी चुनाव लड़ा हूँ, एमएलए भी जीत के दिखाया हूँ, लेकिन ये अच्छी बात है, नौजवानों की जोश है, जुनून है, जुनून और जोश और राजनीति में रणनीति, चुनावी रणनीति, बूथ मैनेजमेंट बहुत फर्क पड़ता है। तो इसीलिए आप अचानक कोई पार्टी बन जाए भीड़ में जुलूस में और तुरंत रिजल्ट का आप आशा करेंगे, आशा कीजिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है, बहुत मशक्कत करना पड़ता है। अगर वैसा पार्टी होता है तो झारखंड मुक्ति मोर्चा 50 साल की पार्टी आज तक जो है ना 14 सीट नहीं जीत सका है, और आज भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय पार्टी होने के बावजूद भी 12 में अटक गया bjp, इस बार 14 का टारगेट किया है। इसीलिए नया पार्टी बन जाए, नया कोई लीडर सोच ले, सोचने में कोई खर्चा थोड़ी होता है, चर्चा होता है।
क्या लग रहा है कैसा रहेगा वहाँ का तस्वीर गिरिडीह का?
नहीं ठीक है, जनता फैसला करेगी। हम तो चाहेंगे ऐसे नौजवानों को मिले, अगर हमारे साथ तालमेल बनता है, अगर तालमेल में बैठता है कि Jairam Mahto सही मायने में वो वो तभी होगा जो हमारे जनमत गठबंधन में Jairam Mahto की पार्टी आएगी, तभी ना उसके बारे में हम सोचेंगे। लेकिन उसको मैं हम लोग आमंत्रित कर रहे हैं,
आप Jairam Mahto को अपने में शामिल कीजिए।
एकदम शामिल बुला रहे हैं, आ जाओ भाई, गले लग जाओ भाई, एक साथ चलेंगे हम लोग, बदलाव करेंगे। तो अकेले चाना भाण नहीं फोड़ता है।
अच्छा, हेमंत सोरेन जेल में है, ठीक है, और सीता सोरेन की अगर बात करें तो वो जो है अब देखिए bjp में शामिल हो गई हैं, दुमका से उम्मीदवार भी बना दिया गया है। क्या लग रहा है कि bjp से सीता सोरेन को कितना बेनिफिट होने वाला है और चुनाव पर कितना असर देख रहे हैं?
नहीं, भारतीय जनता पार्टी जो अपने को पाक साफ की बात करते थे, है ना, पाक साफ की बात करते थे, चाल चलन चरित्र की बात करते हैं, शुरू में चाल चलन चरित्र बोला, पाक साफ बोला है, भ्रष्टाचार के खिलाफ बोला है। तो आप भ्रष्टाचार के खिलाफ अगर आप हैं तो आपके तरफ में, आपके चश्मा में भ्रष्टाचार नहीं दिखता है क्या? ओपोजिशन को ही भ्रष्टाचार दिखता है। जब सीता सोरेन jmm के एमएलए थे तो 50 लाख रुपया राज्यसभा में वोट देने के आरोप में उनको 7 महीना जेल होना पड़ा। तो आपको नहीं पता है क्या? भारतीय जनता पार्टी इतने बड़े राष्ट्रीय राजनीतिक पार्टी करते हैं आप, तो सीता सोरेन सात महीना जेल जा चुका है, पचास लाख रुपया रेड हैंड पकड़ा गया। और आज जो है ना वही सीता सोरेन जब पाला बदल लिया, पार्टी में शामिल हो गया, उम्मीदवार बना दिया, वो क्या हो गया? वो बहुत मैंने क्या वॉशिंग मशीन है आपका, भ्रष्टाचार का वॉशिंग मशीन है आपका। वॉशिंग मशीन में जिसको डालिएगा पाक साफ हो जाएगा। और उसी तरह का गीता, वो सिटिंग एम एमपी थी चाईबासा सीट से, और वो जो है ना उसके पति जो है ना मधु कोड़ा साढ़े चार हजार करोड़ का घोटाला, सबसे बड़ा देश का नंबर वन पूरे राष्ट्र स्तर में घोटाला।
पति घोटाला किया तो पत्नी का क्या कसूर है? bjp बोल रही थी ये चीज।
बिल्कुल वो पति पत्नी होता ही है, पति का कमाई वो पत्नी नहीं खाती है क्या? पति
खाना और भ्रष्टाचार में फर्क होता ना बेसरा।
ए, बिल्कुल उसी परिवार का ही जो है।
bjp तो ऐसा नहीं मान रही, वो तो कह रही है कि भैया पति पति ने किया था, वो थोड़ी शामिल हुए मेरे को।
एकदम ऐसा थोड़ी होता है। हमारे परिवार में तीन बच्चा है होगा, बाप अगर कसूरवार होगा तो बच्चा पे आंच नहीं आएगा क्या?
तो क्या आप मानते हैं कि हेमंत सोरेन अगर भ्रष्टाचार किया तो कल्पना सोरेन भी उसमें शामिल है?
वो तो उसका कई कुछ तो एडी बोल रहा है, उसका पासबुक पकड़ा गया है और कुछ कारोबार में उसका नाम है, तो अभी तक तो
अच्छा चलिए ये, ये बता दीजिए आप, धनबाद ये दुमका से जो है सीता सोरेन की घोषणा हो चुकी है, हेमंत सोरेन की चर्चा है कि वो जो है दुमका से चुनाव लड़ सकते हैं, कैसे देख रहे हैं? क्या लग रहा है कि bjp के उम्मीदवार सीता सोरेन के सर पे साथ सा, ताज सजेगा या फिर हेमंत सोरेन वापस से जो है वहां पे?
वो अभी भविष्यवाणी करना जल्दबाजी होगा। चुनाव रणभूमि में टकराइए ना, उसका फायदा तीसरा विकल्प जनमत को मिलेगा, बस सीधा बात है।
अच्छा, दोनों आपस में टकरा रहे हैं, क्या लग रहा है?
हम तो दोनों के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम तो jmm गठबंधन के विकल्प में है और bjp गठबंधन के तीसरा विकल्प है, तीसरा विकल्प का संकल्प है, जनमत हमारा है, तो फायदा जनमत को होगा, तब ना चुनाव मैदान में हम उतरेंगे।
लेकिन आप तो बोले कि bjp को लेकर के आप जो है ज्यादा मुखर हैं और आपका जो कैंपेन रहेगा वो bjp के विरोध में रहेगा।
नहीं इसका ये भी नहीं, इसको भी jmm गठबंधन भी congress गठबंधन भी कब नहीं, दूध का धोया हुआ नहीं यार, वो दोनों को अलग कर तब ना जरूरत पड़ गया जनमत। हम jmm गठबंधन से और bjp गठबंधन से समान समान दूरी रखते हुए तीसरा विकल्प के रूप में जनमत हम आह्वान कर रहे हैं। फायदा तो दोनों के लड़ाई में हमारा फायदा होगा, जनमत की फायदा होगी, यही तो होता ना।
बे, बेसरा जी कौन से सीट पे लग रहे हैं, बताया नहीं आप अभी तक।
नहीं नहीं, मैं Surya Singh Besra चुनाव नहीं लड़ूंगा, मैं लड़ाऊंगा। जब जब कोई किंग मेकर होता है ना तो वो लड़ाता है, कतकार होता है ना, मुर्गा लड़ाने वाला है
झा झाड़ग्राम की चर्चा है, अभी एक खबर में पढ़ रहा था कि झाड़ झाड़ग्राम से जो है Surya Singh Besra झारखंड छोड़ के किसी दूसरे स्टेट से चुनाव लड़ेंगे loksabha के।
ना, वो है प्रस्ताव है। नहीं नहीं नहीं, मुझे मयूरभंज से भी ग्रेटर झारखंड का मैं अदालत करता हूँ, हिमायती हूँ, है ना, ग्रेटर झारखंड का। इसलिए मिदनापुर, बांकुड़ा, पुरुलिया में झाड़ग्राम आता है और चार जिला में मयूरभंज भी आता है। हमको उड़ीसा से भी ऑफर आया मयूरभंज से रिजर्व सीट से लड़ना, झाड़ग्राम से ऑफर आया है और आने वाला दिन में इधर मजबूत हो जाएगा। मेरा तो इरादा है कि मैं नहीं लड़ूँ, मैं लड़ाऊंगा, मैं कांत बांधने वाला मैं कांतकार बनूं, यही मेरा इरादा है।
ए, एक आखिरी सवाल jmm से जब पूछा गया कि जब चुनाव नज़दीक आ रहे Loksabha या विधानसभा हो तो ऐसे में कई जो है स्थानीय पार्टियां कहें जैसे आप आपकी हो गई Jairam Mahto की हो गई और अमित महतो की हो गई तो jmm ने कहा कि सुप्रियो भट्टाचार्य जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि चुनाव जब आता है तो इस तरह के जो बरसाती मेंढक निकल कर आ जाते हैं फिर जब चुनाव खत्म होते ही वो लोग का जमानत जब्त हो जाता है।
तो बरसाती मेढक अगर ये जमाता है तो कौन सा मेढक घुस गया है वो आदमी तो? वो ढोण साहब जैसे घुसा हुआ है, वो ढोण साहब जैसे घुसा हुआ है। अगर बरसाती मेढक उनको बोलता है, मेढक तो ढोण खाता है, तो वो तो ऐसा ढोण है सब मेढक खाने वाला आदमी है वो तो वो तो वो तो वो घुसपैठ बिल्कुल डर नहीं, नहीं डरेंगे नहीं उसको हम लोग।
आपको डर लग रहा है आपको डर लग रहा है कि आपको खा लेगा वो?
जहां जिस दिन बोलेगा Surya Singh Besra jmm में शामिल, और उसी दिन उसको हाथ पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं मैं, हाथ पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं वैसे लोगों को।
सुप्रियो भट्टाचार्य को आप हाथ पकड़ के निकालिएगा।
मैं jmm में जिस दिन घुसाएगा उस दिन राज्यसभा का, बांग्लादेशी राज्यसभा को जो भेजा गुरुजी हेमंत शर्मा, वैसे लोगों को भी पकड़ के निकालने का हिम्मत रखता हूं। आज मैं अकेले आवाज हूं जो अलग राज बनाने वाला, त्याग देने वाला विधायक हूं। लालू को मुंहतोड़ जवाब मेरे लाश पर झारखंड बनने वाला त्याग देने वाला, आज भी झारखंड बचाने के लिए मैं पुकार रहा हूं।
ठीक चलिए शुक्रिया बातचीत के लिए।
Thank you.
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.